Ajay Nishad जी को पार्टी छोड़ने के बाद मुजफ्फरपुर की जनता आंदोलित हुई है उनके खिलाफ में, और हम कहते हैं कि कोई फर्क पड़ने वाले नहीं हैं।
नमस्कार, आप news4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। BJP सांसद ajay nishad भाजपा छोड़ कांग्रेस का दामन थाम लिए। इसके बाद से bihar की सियासत में काफ़ी गहमागहमी मची हुई है। वहीं बता दें कि BJP के कई ऐसे नेता जो हैं ताबड़तोड़, अ, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जो है, अ, ajay nishad पर कटाक्ष कर रहे हैं कि पार्टी ने उन्हें सब कुछ बनाया, सम्मान दिया, लेकिन आज पार्टी के साथ उन्होंने विश्वासघात किया है। इसी क्रम में bihar सरकार में मंत्री कृष्णनंदन पासवान ने क्या कुछ कहा है, छोड़े जाते हैं उन तमाम बयानों के साथ।
ajay nishad जी को पार्टी छोड़ने के बाद मुजफ्फरपुर की जनता आंदोलित हुई है उनके खिलाफ में, और हम कहते हैं कि कोई फर्क पड़ने वाले नहीं हैं। हमारा घर मोती मुजफ्फरपुर जिला के बगल पड़ोसी जिला है मोतिहारी। मैं अस-, ajay nishad जी को जानता हूं और पार्टी के साथ जो विश्वासघात उन्होंने किया है, इसकी चर्चा आज मुजफ्फरपुर के सड़कों पर, चौक चौराहे पर गूंज रही है कि आप विश्वासघाती आदमी हैं। हमको तो याद है कि ajay nishad ऐसे व्यक्ति को पार्टी ने सांसद बनाया। ajay nishad को ही नहीं, उनके पिताजी को पार्टी सांसद बनाई थी। ऐसा कदम उनको नहीं उठाना चाहिए। फिर भी पार्टी का शुभकामना है, गए हैं, वो देख लें, उनका जमानत बचने वाला नहीं है।
लेकिन उन्होंने भी दावा किया है कि हमने पार्टी को, अ, मज-, मजबूत करने में हमारा भी सहयोग रहा है, हम पार्टी को बहुत अच्छे तरीके से चला रहे थे, पार्टी में हमारा जो योगदान रहा है वो ब-, भले के लिए रहा है। लेकिन आप कह रहे हैं कि उनके साथ,
मैं वही कह रहा हूँ, उनके पड़ोसी जिला का रहने वाला हूँ। ajay nishad को मैं भली भांति जानता हूँ। कोई ajay nishad का, उनके परिवार का पार्टी में कोई भूमिका नहीं है। हाँ, जब हम पार्टी का काम करते हैं तो पार्टी के संगठन में काम करते हैं। अब उसका भूमिका अगर वो बात करते हैं तो हम इनकार नहीं कर सकते हैं। लेकिन ajay nishad का क्या भूमिका है संगठन बनाने में? आज मुजफ्फरपुर की जनता और संगठन के लोग ajay nishad को जो आज खिलाफ में बोल रहे हैं, आप पता करवा लीजिए कि ajay nishad का चुनाव में जमानत बचने वाला नहीं है।
अब कैसे देख रहे हैं, क्या लग रहा है, क्या प्रभाव पड़ेगा, कितना फर्क पड़ेगा BJP पर? क्योंकि आप लोग,
मैंने देहाती कहावत है कि रत्ती भर फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है ajay nishad के जाने से। हमारे यहाँ कैंडिडेट वहाँ 3 लाख से अधिक वोटों से जीतेंगे, मतों से।
जो आप लोगों ने दावा किया है कि 400 से अधिक, अ, हम लोग
bihar में पिछले चुनाव में थोड़ी चूक हुई थी, तो हम 40 में 39 जीते थे ना।
और उस चूक को हम लोग, उस कमी को हम लोग दूर कर लिए हैं। और इस बार तो मोदी लहर है, मोदी कैंडिडेट हैं और मोदी जी के नाम पर पूरा का पूरा जनता मन बनाकर तैयार होकर बैठी है कि bihar में चालीसों का चालीस सीट हम एनडीए के झोली में डालेंगे।
निषाद समाज को आप लोग एकजुट कर पाएंगे? मतलब
ए, निषाद समाज के हमारा कैंडिडेटे वहाँ हैं, उनसे दमदार शानदार, उनसे जनाधार वाले हमारे कैंडिडेट हैं। तो निषाद जी तो हमारे हइये हैं। आज सबसे निषादों का प्रभावशाली नेता हमारे जो उम्मीदवार हैं वही हैं।
उनके सामने उनका कोई ये नहीं है,
कोई कुछ नहीं है। पार्टी ने सब कुछ दिया था ना, पार्टी में थे तब उनकी औकात चाहे जो हो, आज उनका औकात का पता चल जाएगा, कोई पूछने वाला नहीं मिलेगा।
हम्म। क्या मुकेश सहनी के जैसा नि- अ- अ- ajay nishad का भी कुछ ऐसा ही होगा क्या?
अरे मुकेश सहनी तो कुछ हाई फाई वाले नेता थे तो उनका चला भी, ये तो बेचारे कुछ नहीं है। इनको तो साधारण कार्यकर्ता भी अब पूछने वाला, जनता भी पूछने वाला नहीं है। ये जीरो पर आउट हो जाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था bihar सरकार में मंत्री कृष्णनंदन पासवान का, जिन्होंने दावा किया है कि ajay nishad लाख कोशिश कर लें लेकिन उनका जमानत जब्त होने वाला है। ये तो समय के गर्भ में है कि ये चार जून के बाद ही पता चल पाएगा, चुनाव परिणाम आने के बाद। इस पर बस इतना ही, बने रहिए news4nation के साथ। धन्यवाद।